Hello welcome my YouTube channel दोस्तों। मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। I hope सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। जी हाँ दोस्तों तो मैं बात करने वाली हूँ gorakhpuriyabhauji के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में उनके बारे में कुछ न्यूज़ चल रही है कि थंबनेल में भी आपने देख ही लिया होगा। हाँ जी हाँ दोस्तों, तो मैं यही बोल रही हूँ कि जो उनका बेबी बॉय था वह अब नहीं रहा और उनकी लड़कियाँ तीन हैं। जी हाँ दोस्तों, तीनों बोल रही कि हम राखी किसको बांधेंगे। तो अब जब कुछ प्रॉब्लम है, मतलब लड़का आने ही नहीं देता है, पता नहीं जादू टोना कुछ करवाया है कि नहीं करवाया है, क्या है क्या नहीं है, ये तो नहीं बता सकते अपन, क्योंकि एक बार हो जाता है लेकिन ऐसे बार बार हो रहा है, इसका मतलब क्या है? हर बार तो हर बार तो कोई गलती नहीं करेगा ना, एक बार गलती हो जाती है चलो ख़राब हो गया, हर बार तो वैसी गलती नहीं कोई करेगा ना कि भाई इस कारण से ऐसा हुआ है कि उस कारण से ऐसा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ पर जादू टोने वाली बात है और इसी वजह से मतलब उनकी फैमिली में लड़का मतलब आने नहीं दे रहे। वैसे देखा जाए तो उनकी ननद का लड़का ही है, तो समझ में नहीं आ रहा कि क्या हुआ। हो सकता है इनके, अब ये इसके बारे में हम कुछ नहीं कर सकते, एक जादू टोना करवाया है या और कुछ बात है, क्योंकि तो उनका मानना तो यही है कि कोई जादू टोना तंत्र मंत्र किया हुआ है। अब देखिए उसका क्या तोड़ निकलता है, लेकिन अभी तक इनको समझ में नहीं आया कितनी बार हो चुका है फैमिली के, उन्होंने ही अपने मुंह से बताया है कि चार पांच बार हो गया है, तो अभी तक तुम क्या कर रहे थे? मतलब किसी भी बात की जड़ तक जाना चाहिए ना कि ऐसा हो रहा है, बार बार क्यों हो रहा है, सबके साथ क्यों हो रहा है। तो अब हो सकता है कुछ और कारण हो और ये कुछ और बोल रहे हो, तो आ, बने रहे हमारे वीडियो में और वीडियो को मतलब लास्ट तक ज़रूर देखिए। जी हाँ दोस्तों, हम अपने वीडियो के माध्यम से और भी इसके बारे में जानकारी ले आएंगे और लाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो फ़िलहाल जादू टोना तो होता है इन चीज़ों पर, और ये बात कहाँ तक सच है ये भी हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, कि क्या है क्या नहीं है। और तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल पर, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जी हाँ दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और हमारी, हमारा वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।